हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आप सबका स्वागत है Payalrecipes Hindi में। आज हम तीन अलग अलग तरीके की चटनियाँ बनाने वाले हैं, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम इमली की मीठी चटनी बनाने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी इमली ली है जिसमें बीज नहीं है। जितनी हमने इमली ली है उतना ही हमें यहाँ पर पानी लगने वाला है। एक कटोरी इमली ली है तो एक कटोरी पानी, और ये इमली की मीठी चटनी है तो एक कटोरी यहाँ पर हमें शक्कर लगने वाली है। और शक्कर के साथ में हमें शक्कर और आधी कटोरी पानी। ये है चाट मसाला जो हमने घर पे ही बनाया है, मैंने चैनल पे डाला है। ये जो तीन अलग अलग टाइप की चटनियाँ हम बनाने वाले हैं उसके लिए ये सीक्रेट मसाला लगने वाला है, तो ये भी आप देख लेना, मैं आई बटन पर दूंगी। और हमें यहाँ पर 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर लगने वाला है। तो अभी सबसे पहले हमें कुकर लेना है। कुकर में हमें जो हमने एक कटोरी इमली ली थी बिना बीज वाली वो डालनी है और इसमें हमें अभी पानी डालना है ताकि इमली जो है वो अच्छे से रेडी हो जाए। यहाँ पर हमने 1.5 कटोरी पानी डाला है। अब हम गैस जला लेते हैं और गैस की जो फ्लेम है वो धीमी कर देते हैं। धीमे फ्लेम पर हमें 3 सीटी कर लेनी है कुकर की। 3 सीटी से ज़्यादा हमें यहाँ पर लगने वाले नहीं है। गैस का जो फ्लेम है वो धीमा रखना है। 3 सीटी में हमारी जो इमली है वो परफेक्ट ऐसी बन जाएगी। तो यहाँ पे 3 सीटी हो गई है, कुकर भी ठंडा हो गया है। इसे हम खोल लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमारी जो इमली है वो अच्छे से रेडी हो गई है। अभी हमें इसे अच्छे से बारीक कर लेना है। तो चलिए अभी इसे हम मिक्सी के जार में डालते हैं और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। देखिए मैंने ये अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अभी इसे हमें छान लेना है क्योंकि इसमें जो कुछ भी मोटा टुकड़ा रह गया होगा वो साइड में आ जाएगा और अच्छी सी एक इमली की पेस्ट हमें मिल जाएगी। तो चलिए छान लेते हैं। तो यहाँ पे जो इमली है वो अच्छे से मैंने छान ली है। थोड़ा बहुत जो निकल गया है वो मैंने साइड में कर लिया है। अभी जो इमली की पेस्ट है वो हम साइड में रख देते हैं। अभी हमें पैन गैस पर चढ़ाना है और जो एक कटोरी शक्कर हमने ली थी वो डालनी है, आधी कटोरी पानी डालना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी हमें यहाँ पर जो इमली की पेस्ट हमने कर ली है वो लगने वाली है। यहाँ पर मैंने आधी कटोरी इमली की पेस्ट ली है और उसमें 2 चम्मच पानी डाल के इसकी पतली ऐसी स्लरी बना ली है। अभी ये हमें पैन में डाल देना है। और उसके बाद हमें जो सीक्रेट मसाला हमने बनाया है वो 2 चम्मच डाल देना है। ये जो सीक्रेट मसाला है इसके बिना ये चटनियाँ बिल्कुल भी नहीं बनेगी, तो आप ज़रूर देखना, मैं आई बटन पर दूंगी। अभी ये अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं और एक उबाल निकाल लेते हैं। देखिए यहाँ पर अभी उबाल आ चुका है। अभी इसमें हमें कॉर्नफ्लावर की पेस्ट डालनी है। तो यहाँ पे मैंने 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर में थोड़ा सा पानी डाल दिया है। अभी ये हम पैन में डाल देते हैं, इससे हमारी चटनी जो है वो अच्छे से गाढ़ी तैयार होगी। तो देखिए हमारी चटनी जो है वो अच्छे से गाढ़ी हो गई है और खाने के लिए रेडी है। तो चलिए हम दूसरी वाली चटनी बनाते हैं, हरी चटनी यानी कि तीखी चटनी। तो यहाँ पर हमें 2 कटोरी इतना हरा धनिया लगने वाला है, 7-8 हरी मिर्च, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 2 चम्मच आमचूर पाउडर, आधा चम्मच काला नमक और जो सीक्रेट मसाला हमने बनाया है वो 1 चम्मच, 1 चम्मच यहाँ पर हमें पुदीने का पाउडर लगने वाला है। तो चलिए अब हम मिक्सी का जार लेते हैं, उसमें हमें हरा धनिया डालना है, हरी मिर्च जो हमने ली है, अदरक, पुदीने का पाउडर, चाट मसाला जो हमने बनाया है घर पे, आमचूर पाउडर, काला नमक। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से ये ग्राइंड कर लेंगे। देखिए यहाँ पर जो हरी चटनी है यानी कि तीखी चटनी है वो रेडी हो गई है। तो चलिए अगली चटनी बनाते हैं, खट्टी चटनी। तो देखिए यहाँ पर हमने हरी चटनी बनाई है वो आधी कटोरी ली है। इमली का पल्प जो हमने कुकर में बनाया था वो वाला लिया है। ये मीठी वाली चटनी बिल्कुल भी नहीं है, ये इमली का पल्प है। यहाँ पर 1 चम्मच मैंने सीक्रेट मसाला लिया है जो मैंने आपको पहले ही बताया कि मैंने आई बटन पर दिया है, और आधा चम्मच काला नमक, 1 चम्मच पुदीने का पाउडर और सादा नमक। तो चलिए ये जो मिक्सी का जार मैंने लिया है जिसमें हमने हरी चटनी बनाई थी उसमें ही हमें ये जो आधी कटोरी हरी चटनी है वो डाल देनी है। इमली का पल्प डालना है, सीक्रेट मसाला, पुदीने का पाउडर, काला नमक और सादा नमक। थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे। 3-4 चम्मच इसमें हमें पानी डालना है। तो यहाँ पर हमारी खट्टी चटनी रेडी है। तो चलिए तीनों चटनियाँ मैं आपको दिखाती हूँ। ये है पहली वाली इमली की मीठी चटनी, ये है हमारी तीखी चटनी जो कि हमने हरा धनिया और मिर्च से बनाई थी, ये है खट्टी चटनी। ये तीनों चटनियाँ बहुत ही टेस्टी है, आप ज़रूर देखना। जो भी चाट की हम रेसिपीज़ बनाते हैं उसके लिए इसका बहुत इस्तेमाल होता है, जैसे कि पानीपुरी, रगड़ा, पैटीज़। आज की recipe आपको अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Take care, bye bye.